इंडिया और पाकिस्तान के मैच को लेकर जाहिर सी बात है कि लोग बहुत एक्साइटेड हैं। हम इस वक्त नरेंद्र मोदी स्टेडियम के बाहर खड़े हैं और लगातार हम देख रहे हैं कि लोग यहाँ पर घूमने भी आ रहे हैं और कुछ लोग यहाँ पर टिकट ढूंढने भी आ रहे हैं। कुछ भाइयों से हमने बातचीत की, हमारे साथ यहाँ पर आ, कुछ लोग हैं जो गुड़गांव से आए हुए हैं। आप लोग यहाँ पर घूमने के लिए आए हैं, लेकिन आपसे सवाल ये मैं करूँ कि बहुत ज़्यादा लोग अब भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले मैच की टिकटें ढूंढ रहे हैं।
रोहित भाई करो बात।
आप बोलिए।
टिकट तो अभी तो वैसे टिकट ढूंढने नहीं आए हम, सिर्फ स्टेडियम ही देखने आए थे।
हाँ। हाँ।
और हम हरियाणा गुड़गांव से आए हैं, जो कि हम सोमनाथ जाएंगे, लेकिन रास्ते में पड़ा तो हम स्टेडियम देखने आ गए।
हाँ। हाँ। और टिकट्स के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
टिकट्स मैम अभी तो अभी शायद ऑनलाइन भी नहीं मिल रहा है मेरे हिसाब से, कि सारी ही सोल्ड आउट है आइडिया से तो।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि कैस कितना दिलचस्प मैच होने वाला है? पहले तो ये
ये मैच तो जी अब इंडिया पाकिस्तान का तो पूरा इंडिया देखना चाहेगा, और बाकी टिकट्स तो ये ब्लैक में बेच रहे हैं।
हाँ, ब्लैक में बेच रहे हैं, मिल नहीं रही है बिल्कुल भी।
हाँ जी, बिल्कुल।
आप भी आप भी टिकट लेने आए हैं क्या? आइए इधर आइए, आपसे भी बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
अपना नाम है, बटवा से।
किधर से आए अबरार भाई? अच्छा, और टिकट लेने आए हैं?
टिकट सब सोल्ड आउट हो गई है, सब बुक माई शो वालों ने सबने चीटिंग करी इसके अंदर पूरी।
क्या चीटिंग कर रहे हैं?
एक मिनट के अंदर कोई इतनी टिकट कोई बुक हो सकती है मुझे, चलो बताओ आप।
अच्छा अच्छा, तो B C C I से कोई रिक्वेस्ट आप करना चाहते हैं क्या इस बारे में?
हम्म हाँ बिल्कुल रिक्वेस्ट करना चाहते हैं हम कि टिकट ऑनलाइन यहाँ पे ऑफलाइन में हम यहाँ बारी पे मिलना चाहिए, टिकट बारी पे स्टेडियम के अंदर मिलना चाहिए।
क्या बोलेंगे? हम्म पर अभी तो बोर्ड लगा है, देखिए बाहर की ऑफलाइन नहीं मिल रहा है, सब कुछ ऑनलाइन ही मिलेगा।
परेशानी हो रही है, अब क्या करें, अब हम लोग ब्लैक में खरीदना पड़ेगी टिकट और क्या करना पड़ेगा,
अबरार भाई, कितनी टिकट लोगे ब्लैक में आप?
अब ज़रूरत पड़े क्या करें, अब लेना पड़ेगा, पैसा तो बहुत नहीं है,
बहुत पैसा है। तो फिर
मजबूर में मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, अब लेना पड़ेगा।
इतनी क्या मजबूरी है?
अब शौक है इंडिया पाकिस्तान का, ड्रीम, एक ड्रीम था बचपन से इंडिया पाकिस्तान का मैच का देखने के लिए।
मैच तो टीवी में भी दिखता है। अच्छा,
तीन दिन तक तो हम लोगों ने खूब बुक माई शो खोल खोल के रखा, पर तीन तीन चार चार दिन तीन
तो देखिए उसमें धोया, यहाँ भी धोएंगे उनको।
हाँ हाँ,
तीन तीन चार चार दिन हम लोग खोल के बैठे हुए, तीन तीन मोबाइल से खोल के बैठे तो भी कुछ नहीं हो रहा, तो भी नहीं हो रहा है।
अच्छा, तो भी नहीं मिल रहा है।
तो बुक माई शो शो वालों ने पूरा सब सोल्ड आउट कर दिया।
भाई एक सेकेंड, आप क्या कह रहे थे?
नहीं, टिकट टिकट सोल्ड आउट है,
मैं ये कह रहा था जैसे गदर मूवी में धोया ना उनको, दिखाया गया, ऐसे यहाँ भी धोएंगे उनको।
गदर मूवी में जैसे धो दिया वैसे धो दिया।
हाँ यहाँ भी धोएंगे, बस टिकट नहीं मिल रही, बट क्या करें,
अच्छा, टिकट नहीं मिल रही।
परेशान पूरी पब्लिक परेशान हो रही है कि पूरी की पूरी।
ब्लैक में हम डबल पैसे दे के ब्लैक में भी ले लेंगे, दिलवाओ, डबल पैसे देंगे।
हम जिसको फोन लगा के टिकट का क्या हुआ बोले सब सब यही बात, ये सब यही बात बोल रहे हैं,
और ऐसा नहीं है कि मैडम टिकट नहीं है, टिकट है, लेकिन
टिकट है, लोगों ने पहले चार चार बुक कर लिए,
बाकी
एक हफ्ते पहले सारी टिकट इनको ब्लैक करनी है,
ब्लैक कर दी
एक बंदे पे छह टिकट ब्लैक मिलेंगे,
और इसमें B C C I का पूरा रोल है।
अच्छा,
हाँ जी,
यहीं मिलेंगे ब्लैक में, यहाँ पे
हाँ
बी सी सी आई का भी रोल है और गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन
टिकट ब्लैक में मिलेगी। एक हफ्ते बाद आओ देखो,
हाँ,
उसका भी पूरा रोल है।
ब्रोकर खड़े होंगे यहाँ, कई सारे ब्रोकर होंगे।
हाँ,
तो, तो आपकी कोई रिक्वेस्ट है B C C I से, जी सी ए से कि भाई टिकट्स उपलब्ध कराई जाएं?
नहीं, एक आधार कार्ड पे एक ही टिकट मिलनी चाहिए बंदे को।
एक ही टिकट मिलना चाहिए, सही बोल रहे हैं भाई, जो बोल रहे सही बोल रहे हैं।
एक आधार कार्ड पे पाँच पाँच टिकट नहीं मिलनी चाहिए। यहाँ पे लोगों को एक आधार कार्ड पे पाँच पाँच टिकट मिल रही है, ऑनलाइन बुक कर लेते हैं। गरीब लोगों को टिकट मिलती नहीं जब तक काउंटर पे आते हैं।
अब बेचारे जो दो जो दूर दूर से आएंगे बेचारे, वो उनको जितने जिनको देखने का शौक होगा काफ़ी लोगों को, तो वो लोग क्या करेंगे बेचारे मैच देखने के लिए, जिनका जिनका ड्रीम होगा वो लोग क्या करेंगे।
ड्रीम है लोगों का भारत पाकिस्तान का मैच देखने का और इस बार नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच होने वाला है। डेट घोषित कर दी गई है और आप देख सकते हैं कि लगातार यहाँ पे जो लोग हैं एक एक करके आ रहे हैं टिकट्स लेने के लिए, टिकट्स नहीं मिल रही है। और भी लोगों से मैं इस वक्त बात करना चाहूंगी। आप बताइए, आपको हम देख रहे हैं आप काफी टाइम से यहाँ पर खड़े हैं, अपना नाम बताइए, कहाँ से आए बताइए,
आ, विश्वास निमावत नाम है मेरा, राजकोट से आया हूँ।
कितनी टिकट्स चाहिए?
सौ टिकट चाहिए,
सौ टिकट कैसे ले लोगे जब एक एक टिकट इतनी महंगी बिक रही है?
कितनी भी महंगी बिके चाहिए।
ऑनलाइन ट्राई किया आपने?
ऑनलाइन सब कुछ पहले से ही बुक ही दिखा रहे हैं, बुक माई शो पे एक सेकंड में सब बुक हो गया। ऐसा पॉसि हाँ, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है।
एक महीने के अंदर, एक महीने के अंदर
कुछ कुछ एरर हो गया कुछ तो
उसमें दो घंटे दिखा रहे उसके अंदर, और फिर वो एक मिनट देखा तो पूरा सब सोल्ड आउट,
पॉसिबल।
लेकिन कई लोग हैं जो महंगी महंगी टिकट्स भी खरीद रहे हैं और भी प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर, क्या आपने वहां कोशिश की है?
वहाँ भी कोशिश की, वहाँ भी सब फुल ही दिखा रहे, किधर कुछ दिखा ही नहीं रहे।
बस सोल्ड आउट के अलावा कोई दूसरा को दिख ही नहीं रहा, ओनली फॉर सोल्ड आउट दिख रहा है बस।
ये भी है हमारे साथ यहाँ पर। आ, अपना नाम बताइए,
मेरा नाम चेतन है। मैं मैं टिकट लेने आया हूँ, यहाँ पे टिकट ही नहीं मिल रहा।
कितना टिकट चाहिए?
मेरे को आठ टिकट चाहिए।
आठ टिकट।
हाँ, आठ।
वैसे टिकट का प्राइस क्या दिखा रहा है ऑनलाइन?
ऑनलाइन में दो हज़ार दिखा रहा है।
लेकिन आपको पता है कि दो हज़ार से ज्यादा महंगी टिकट बिक रही है आज की डेट।
हाँ, महंगी बिक रही है। दो हज़ार की चार हज़ार में बिक रहा है।
दो हज़ार की टिकट पचास हज़ार में बेच रहे हैं लोग,
लोग ब्लैक में बेच रहे हैं, तो उसको कम करना पड़ेगा।
आठ सौ वाली टिकट पाँच हज़ार में बेच रहे हैं।
क्या कुछ रिक्वेस्ट करना चाहेंगे आप B C C I से?
थोड़ा कम करो तो अच्छा है, प्राइस थोड़ा कम करो तो अच्छा है।
लेकिन देखिए यहाँ पर भरी दोपहरी में अभी तो मैच होने के लिए कुल एक महीने से ज़्यादा बाकी है, लेकिन फिर भी इतनी एक्साइटमेंट है लोगों में भारत पाकिस्तान के मैच को लेकर, जाहिर सी बात है, और इसीलिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम के बाहर भी लोग पहुंचे हुए हैं। जबकि यहां पर लिखा हुआ है कि ऑफलाइन टिकट्स अभी अवेलेबल नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन में बुक माई शो पे टिकट्स अवेलेबल हैं। फिर भी लगातार जो लोग हैं जो यहाँ पर आकर मैच देखना चाहते हैं उनकी जो भीड़ है दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, पर टिकट्स के मिलने का या फिर प्राइस कम होने का नामो निशान इस वक्त नहीं है। और अभी आगे देखना होगा कि आने वाले दिनों में कितनी ज़्यादा मारामारी होने वाली है भारत पाकिस्तान के मैच की टिकटों को लेकर। प्रीतिश रावल के साथ अहमदाबाद से मिलन शर्मा, aaj tak.